नमस्कार मेरे प्यारे विध्यारतियों, मैं हूँ प्रवीन बंसल और हम करने जा रहे हैं पढ़ाई लेखा शास्त्र की कक्षा 11 अध्याय 5 जिसका नाम है बैंक समाधान विवरण अध्याय 4 में आपने जाना कि व्यवसाइक संगटन रोकड वही में नगद वा बैंक संबंधी लेन देनों का अभी लेखन करती है रोकड वही उन सभी लेन देनों को लिखा करती थी जिसमें पैसे का आना जाना हुआ करता था रोकड वही रोकड खाते वा बैंक खाते दोनों के अंत में दोनों खातों का शेश प्रदर्शित करती है कैश और बैंक दोनों का ही एक बार जब रोकड बही को संतुलित कर लिया जाता है तो यह एक सामान्य अभ्यास है कि उसमें अभिलिकित लेन देनों का मिलान बैंक पास्बुक की प्रविष्टियों से किया जाता है बैंक पास्बुक, बैंक पास्बुक का अर्थ है बैंक द्वारा आपकी सभी प्रविष्ठियों का लिखा जाना देखिए, आपने यदि कोई चेक बैंक में जमा कराया, तो रोकड बही में तो उसको आपने लिख लिया परन्तु बैंक में वह पैसा आप तक पहुँचा या नहीं, यह सिरफ और सिरफ बैंक ही बता सकता है यह भी तो हो सकता है कि वह चेक अभी तक क्लियर ही ना हुआ हो, उस चेक पे अंकित हस्ताक्षर मैच ही ना हुए हो या कोई भी अलग तरीके का इसके अंदर रीजन हो सकता है अब देखिए, यह पास्बुक शब्द अपने आप में एक पुस्तक है पास्बुक का अर्थ है, बैंक द्वारा बनाई गई ऐसी किताब जिसमें आपके खाते में आए और गए सभी तरहां के पैसे लिखे जाते हैं इस प्रकार की जाच के लिए अवश्चक है कि रोकडिया इस बात से अश्वस्त हो कि रोकड बही में सभी लेन देनों की प्रवश्टी हो चुकी है तथा बैंक से भी खाते का विवरण अत्वा पास्बुक पूरी करवा कर मंगवा ली गई है कहने का मतलब यह हुआ कि जो प्रवश्टियां कैश्बुक में लिखी गई है वह सभी प्रवश्टियां अगर बैंक द्वारा दी गई पास्बुक में भी लिख दी गई है तो कोई दिक्कत नहीं परन्तु यदि कैश्बुक का नाम में जब भी लूँगा तो आप कैश्बुक के बैंक कॉलम को ही याद करें कैश्बुक के कैश्बुक को आप याद नहीं करेंगे कैश्बुक के बैंक कॉलम में डेबिट या क्रेडिट पैसों का आना या जाना इन सभी प्रवश्टियों को बैंक की पास्बुक से तुलना कराई जाती है बैंक ने उनको ना लिखा हो और आप उसको लेन या देन मान चुके हैं या फिर बैंक कुछ प्रविश्टियां अर्थात पास्बुक में कुछ प्रविश्टियां हो चुकी हैं और आप उनको अभी तक लिख नहीं पाए हैं तो शायद इन गलतियों की वजह से बैंक द्वारा बताया गया बैलेंस और रोकड भई मतलब कैश बुक द्वारा बताया गया बैलेंस अलग-अलग हो सकता है तो इन दोनों शेश राशियों को सही करने के लिए इनका मिलान कराने के लिए जो विवरण बनाया जाता है उसे bank समधान विवरण कहा जाता है अंग्रेजी में हम इसको bank reconciliation statement भी कहते हैं इस तरह की चीज़ों को उधारण से समझेते हैं आपकी पुस्तक में बोला गया है सामान ने तो ऐसा अनुभव किया गया है कि जब रोकड़ बही द्वारा प्रदर्शित बैंक स्तंब के योग की तुलना बैंक विवरन द्वारा प्रदर्शित शेश से की जाती है जैसा कि मैंने कहा कैश्बुक के बैंक कॉलम की तुलना ज औरमान नहीं होती, इन में अंतर होता है. इसलिए हमें सर्व प्रतम इस अंतर के कारणों का निर्धारण करना पड़ता है. विध्यारतियों, ये सारे के सारे जो भी आपसे छूट गए हैं, वो प्रविष्टियां जो आपसे छूट गए हैं, ये कोई अलग तरीके की गलती किसी रोकडिया ने नहीं कर दी है ये सामानने रूप से हो ही जाती हैं, अब आप जब अपनी कैश बुक और पास बुक की तुलना करते हैं, तो ये सारी गलतियां आपके सामने आ जाती हैं और इन सभी गलतियों को आप अपनी bank reconciliation statement में दिखा दिया करते हैं और उसी तरहां के प्रश्न आपको इस अध्याय में कराए जाएंगे चलिए देखते हैं आपकी पुस्तक क्या कहती है bank reconciliation statement मतलब यह विवरण इन दोनों पुस्तकों के शेशों का मिलान कर देता है bank समधान विवरण बनाने के लिए हमारे पास रोकड बही के अनुसार bank स्थम में दिया गया शेश जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया व उस तिथी विशेश तक दोनों पुस्तकों में दर्शाय गए लेन देनों का विवरण उपलब्द होना चाहिए यदि दोनों पुस्तकों के शेशों में अंतर पाया जाता है तो उनमें दिखाई गई विभिन मदो की तुलना कर अंतर तथा उस धन राशी का निर्धारण किया जाता है चलिए देखते हैं उधारण में दिया है कि आपको रोकड बही के अनुसार शेश परदान है मतलब कैश बुक का बैलन्स आपको दिया हुआ है अब भुकतान के लिए दिये गए चेक जो बैंक में प्रस्तुत नहीं हुए सुनिये आपने भुकतान के लिए अपने किसी क्रेडिटर को या किसी भी तरीके की देनदारी को पैसे दिये आपने अपनी देनदारियों को चेक दिया जैसे ही आपने चेक दिया आपने अपनी कैश बुक में उसको घटा दिया परन्तु उन लोगों ने अभी तक यह चेक बैंक में प्रस्तुत नहीं किया है तो बैंक में से तो पैसा कटा नहीं और आपके कैश्बुक में से पैसा कट चुका है तो इस तरहां की गलती में रोकडवही और पैस्बुक के शेश आपस में एक जैसे नहीं दिखाई देंगे तो इसी तरहां के अंतरों को आप बैंक रिकंसिलेशन स्टेट्मेंट में दिखाते हैं और देखते हैं बैंक द्वारा दी गई ब्याज की राशी बैंक ने आपको ब्याज दिया अर्थात पास्बुक में मतलब बैंक में यह पैसा बढ़ गया परन्तु आपको इस चीज की कोई जानकारी नहीं जब आपको जानकारी ही नहीं इसका मतलब कैश्बुक में यह राशी कम है मैंने आपके सामने दो उधारन रखे जिन दोनों ही उधारनों में आपने यह जाना कि बैंक में से पैसा आ चुका है या जा चुका है और हमें इस बारे में नहीं पता कि वह पैसा बैंक में आ चुका है या जा चुका है तो इसी तरह के अंतरों को आपको मिलाना है फिर से दोहराता हूं अपना पहला उधारन हमने किसी क्रेडिटर को चेक दिया और बैंक से अभी तक उस क्रेडिटर ने पैसे नहीं लिये इसका मतलब बैंक में पैसे ज्यादा है तो बैंक रिकंसिलेशन बनाते हुए आप सिरफ एक बात का ध्यान दीजिए जब आपको रोकरबही का शेष दिया हुआ है जब आपको कैश बुक का शेष दिया हुआ है और आपको पास्बुक के शेष पे पहुँचना है तो आप जहां पहुँचना चाहते हैं आप सिरफ उसके हिसाब से यह देखिए यदी वह चीज बढ़ दही है जैसे कि हमारे उधारन के अनुसार हमें पास्बुक के शेश पर पहुँचना है तो हम यह देखेंगे कि हमारे किसी भी प्रविश्टी के कारण यदी पास्बुक का बैलेंस बढ़ गया है तो हम भी बढ़ जाएंगे जैसे हमने अपने एक क्रेडिटर को चेक दिया लेकिन वह उस चेक को लेकर अभी तक बैंक में प्रस्तुत नहीं करता है तो बैंक में पैसा अभी भी वैसा ही है जैसा था मतलब बैंक भड़ा हुआ है उधारण के रूप में मान लीजिया आपके कैश्बुक और पास्बुक दोनों में ही 30-30 हजार रुपे है आपने 10 हजार रुपे के चेक दिये लेकिन वह चेक अभी तक बैंक में प्रस्तुत नहीं हुए कैश्बुक में 10 हजार रुपे घटा दिये गए परंतु पास्बुक में अभी तक वह चेक प्रस्तुत नहीं हुए इसका मतलब पास्बुक में 30 हजार रुपे ही दिख रहे हैं अब आप देखिए तुलना कीजिये पास्बुक में तो वैसे ही 30 हजार रुपे दिख रहे हैं जैसे थे परंतु कैश्बुक से 10 हजार रुपे कम हो चुके हैं तो देखिए पास्बुक बढ़ चुकी है और इसलिए हमने इसको जोड दिया मैं फिर से दोहराना चाहूंगा यदि आप पास्बुक का बैलेंस निकालना चाहते हैं तो आपको यह देखना होगा कि कैश्बुक और पास्बुक दोनों में तुलना करनी है और यह देखना है कि पास्बुक बढ़ चुकी है तो आप भी बढ़ जाएंगे चलिए देखते हैं अपना दूसरा उद्धारण बैंक द्वारा दी गई ब्याज की राशी यदि बैंक ने आपको ब्याज दिया है तो बैंक में पैसा बढ़ गया होगा मान लीजिए कैश्बुक और पास्बुक दोनों में ही तीस तीस हजार रुपे शेश दिखाई दे रहा था परन्तु बैंक ने आपको एक हजार रुपे की ब्याज राशी दी और इसकी जानकारी हमें बिल्कुल भी नहीं इसका मतलब पास्बुक में जो शेश राशी दिखाई देगी वह दिखाई देगी 31,000 और कैश्बुक जैसे थी वैसे ही अब आप तुलना कर लीजिए पास्बुक भड़ी हुई है तो जवाब है हाँ तो आपने उसको भी जोड दिया ठीक है विध्यारतियों आप देखते हैं कुछ नए उधारण नए उधारण है जमा किये गए चेक जिनने अभी संग्रहित नहीं किया गया है हमने कोई चेक बैंक में जमा कराया जमा कराया अर्थात मैंने बैंक में चेक डाला जिससे मुझे धन राशी आनी थी माल लीजिए मेरे किसी विध्यारती ने मुझे फीस दी और वह फीस का चेक मैं बैंक में डालाता हूँ परन्तु बैंक ने अभी तक उसको संग्रहित मतलब कलेक्ट नहीं किया है कारण कोई भी हो सकता है या तो बैंक हॉलिडे हो गया या फिर उस पे गिये गए हस्ताक्षर मैच नहीं हुए या कोई भी कारण जैसे ही मैंने चेक बैंक में डाला अपनी कैश बुख में मैंने बढ़ोतری कर ली मान लेते हैं कैश बुख में यह बढ़ोतری हो गई परन्तु पासबुख में कोई भी चेंज नहीं आया पासबुख जैसे थी वैसी ही रही पास्बुक में 30,000 रुपे ही दिख रहे हैं अब आप तुलना कीजिए पास्बुक भड़ी हुई है या घटी हुई है तो जवाब है पास्बुक घटी हुई है और यह हमने माइनस करी घटा दी अब देखते हैं अगला उधारण बैंक शुल्क जिसे रोकड बही में नहीं लिखा गया विध्यारतियों आप जानते हैं बैंक कई तरीके के शुल्क खाता धारी पर लगाता है उसमें से कोई एक शुल्क बैंक ने लगाया जिसकी खबर आपको बिल्कुल भी नहीं बैंक ने मान लीजिए एक हजार रुपे का शुल्क आपके खाते से काटा अब पास्बुक में पैसे कम है और कैश्बुक में पैसे उतने ही है जितने थे तो अब आप तुल्ना कर लीजिए पास्बुक में पैसे कम है या ज्यादा पास्बुक में पैसे कम है तो इसको हमने घटा दिया अब इन सभी जमा और घटा की चीजों को बैलन्स करने के बाद जो रकम आपको दिखाई देगी वह है पास्बुक के अनुसार शेश मैं फिर से दोहराना चाहूंगा बैंक द्वारा दिखाई गई राशी पास्बुक में होती है और हमारे द्वारा लिखे गए पैसे कैश्बुक में होते हैं कैश्बुक और पास्बुक द्वारा बताए गए बैंक के शेश हमेशा एक नहीं होते हैं उनमें कुछ प्रिविष्ठियों की वज़े से अंतर दिखाई देता है उस तरीके के कुछ अंतर आपको आपके प्रश्ण में दिये जाएंगे और आपसे यह निवेदन किया जाएगा कि आपको इनमें से किसी एक पुस्तक का शेश दिया जाएगा और यह कहा जाएगा कि आप दूसरी पुस्तक का शेश निकालिये यदि आपको cashbook का शेष दिया हुआ है तो आपको passbook का शेष निकालने के लिए कहा जाता है और आपने सिरफ एक ही तरीके से सोचना है यदि passbook में चीजे बढ़ रही हैं तो आप भी बढ़ जाएंगे अगर passbook में चीजे बढ़ी हुई हैं तो आप भी बढ़ेंगे तभी तो आप passbook तक पहुच पाएंगे और यदि किसी error की वज़े से passbook में चीजे घटी हुई हैं तो आपको भी घटना होगा तभी तो आप passbook पर पहुच पाएंगे जिसके कुछ उधारण हमने अभी-अभी किये सीखते हैं bank reconciliation statement को एक प्रश्न के रूप में आप देख सकते हैं अनिल्व कंपनी के निम्न विवरण 31 अगस 2005 को bank समधान विवरण बनाईए मतलब आपको कुछ error दिये हुए है और bank passbook का balance आपको पता लगाना है रोकड भही के अनुसार आपको शेश 54,000 रुपे दिया हुआ है देखिए आपको रोकड भही का शेश दिया हुआ है और यह नहीं बताया गया कि रोकड भही का शेश प्लस है या माइनस तो हम इसको प्लस ही मानके चलते हैं debit balance ही माना जाएगा अब आपके सामने कुछ अंतर, कुछ error आपको दिये गए हैं अब आपको इन सब का ध्यान रखते हुए bank passbook के शेश को पता लगाना है मैं फिर से दोहरा दूँ आपको जब bank passbook के शेश के बारे में पता लगाना है तो आपको यह पता लगाना है कि bank passbook बढ़ा या घटा अगर वह बढ़ गया है तो आप भी बढ़ जाईए और अगर वह घट गया है तो आप भी घट जाईए ठीक है चलिए अनिल वा कंपनी खाते में 100 रुपे का अकस्मिक शुल्क नाम किया गया अनिल की कंपनी के खाते में 100 रुपे का शुल्क लगाया गया मतलब बैंक ने 100 रुपे से कटौती की जिसका अभी लेखन रोकड बही में नहीं हुआ है मतलब जिसकी जानकारी हमें बिल्कुल भी नहीं है इसका मतलब पास्बुक में कटौती हुई और पास्बुक का बैलेंस नीचे आ गया और पास्बुक का बैलेंस कैश्बुक की तुल्ना में कम है आईए और अच्छे तरीके से समझते हैं कैश बुक पास बुक दोनों में ही मान लीजिए किसी दिन 10-10 हजार रुपे शेश है बैंक वालों ने 100 रुपे का शुल काटा और बैंक में 100 रुपे कम होने के कारण 99-100 रुपे शो हुए परंतु कैश बुक में क्यूंकि हमें कोई जानकारी ही नहीं थी वह 10,000 रुपे ही दिखते रहे पास बुक में 100 रुपे कम हो चुके हैं और हमें पास बुक का ही शेश पता लगाना है अथात पास बुक कम हो चुकी है तो हमें भी कम होना होगा तो देखिए, क्रम में थोड़ा सा बदलाव है, 100 रुपे घटा दिये गई है चलते हैं अगले अंतर पे चववन सो रुपे के चेक बैंक में जमा कराए गई लेकिन अभी उनका संग्रहन नहीं हुआ है बैंक में चेक जमा कराए गई परन्तु बैंक में अभी तक वह पैसा नहीं आया मान लीजिया, आपकी कैश बुक और पास बुक दोनों में 5-5,000 रुपे है और जैसे ही आपने बैंक में चेक जमा कराया तो उसकी एंट्री आप कैश बुक में उसी वक्त कर देते है परन्तु पास बुक, बैंक, उसमें तो कोई पैसा अभी तक पहुँचा नहीं चववन सो रुपे हमने घटा के लिख दिये तो चलिए अब चलते हैं अगले अंतर पर अब प्रश्न कहता है अनिलेवं कंपनी द्वारा 20,000 रुपे के चेक जो भुकतान के लिए दिये गए थे अभी तक प्रस्तुत नहीं हुए देखिए आप जैसे ही चेक का भुकतान करते हैं आप कैश बुक में से उतनी राशी घटा लेते हैं परन्तु अगर वह व्यक्ति जिसको आपने भुकतान किया है वह उन पैसो को बैंक से लेने ही ना पहुँचे तो इसका मतलब बैंक से तो वह पैसा निकला नहीं है और बैंक में वह पैसा बड़ा हुआ ही नजर आएगा देखते हैं कैसे मान लीजिए आपके कैश बुक और पास बुक में 50-50 हजार रुपे हैं आपने 20 हजार रुपे के चेक का भुकतान किया जैसे ही भुकतान किया आपने कैश बुक में से उसको घटा दिया कैश बुक का बैलन्स घट गया, परंतु पास्बुक में अभी भी वही बैलन्स दिखता रहेगा जितना था, क्यूंकि वह चेक अभी तक बैंक में प्रस्तुत ही नहीं हुआ है, अब तुलना कीजिए कैश बुक और पास्बुक की, हमें पहुँचना पास्बुक पर है और बढ़ा हुआ है और यदि वह बढ़ी हुई है तो आपको उसे बढ़ाना ही होगा क्योंकि हमको पहुंचना पास्बुक पे है और हमने इसको 20,000 रुपे को जमाराशी में दिखा दिया अब देखिए इसको बैलन्स करते हैं जो अधिक है वह है 74,000 जिसमें से घटाया आपको जो प्राप्त राशी हुई वह हुई 68,500 जो है बैंक पुस्तिका के अनुसार 6 और यह है आपकी बैंक रिकंसिलेशन स्टेट्मेंट पूरी होती है इसी तरह के बहुत से प्रश्न आपकी पाठे पुस्तक में आपको दिये हुए हैं आप सभी से निवेदन है कि उन सभी प्रश्नों का अभ्यास करें और भी बहुत सारे प्रश्नों के साथ हम आपको अगले चरण में मिलेंगे धन्यवाद झाल में मिलेंगे प्रश्नों के साथ हम यद करें चर्श्नों का आपको आपको अवाद